हाँ तो गाइस आज किस वीडियो में मेरे पास में है ये मीवी का नया स्मार्टवोच मीवी मॉडल यी जो किया भी रिसेंटले में लोन चुआ है और साथ में ही है मेरे पास में स्मार्टफोन आज किस वीडियो में आपको बताऊंगा कि इसको आपको स्मार्टफोन से कैसे क connect करना है देको न्या smart watch है मुझे बहुंअ काफी कमेंट्स मल Harold है कि इसको के से connect करना है क्योंकि बहुत सारे भाई लोग connect तो कर ले दे हैं लेकिन प्रोब्लम काफी ज्यादा आती है किसी को notification नहीं मिल रहा है किसी को coal का notification नहीं मिल किसको क्या किसको क्या तो इस video मैं को completely बताने वाला हूं कि इसको कमप्लेटली आपको phone से कैसे से connect करना है ताकि call का notification, side notification आपको मिल जाए और आप watch faces वगरा सभी चीज़े change कर पाएं तो बने ये वीडियो में वीडियो को start करते हैं ये smartwatch मेरे साथ में ले लिया है और मैं आपको बताएता हूँ कि कौन सा application आपको download करना है तो बैदे को मैंने मिवी का जो application है मिवी health आपको ये application download करना है जो कि आप देख पाएंगे मिवी health आपको जो smartwatch मिलेगी यहाँ पर आपको scanner मिलेगा अगर scanner नहीं मिलता है तो मैं आपको दिखाए तो कहां से आपको scanner निकालना है यहाँ पर आप जाएंगे आपको only for camera को ले जाना है पास में और यहाँ पर आप इसको okay कीजिए और यहाँ पर आप देख पाएंगे मिवी health आ गया है इसको open करता हूँ open करने के बाद मैं आपको दिखाएता हूँ कि क्या क्या scene हमको यहाँ पर देखने मिलेंगे यह smart watch पास में है अलाव पर option करूँगा next करूँगा जो भी आपसे पूछे वो सब कुछ आप दे दीजेगा बाकी male female अगर आप check कर लीजेगा सब कुछ आप next कर दीजे कोई भी डालना नहीं है यहाँ पर आपको बाकी आप देख पाएंगे यहाँ पर जो smart watch है sorry जो application है उ यहाँ पर movie model option आपके सामने आएं इस पर आपको simply place करना है जिसे आप place करोगे आपका जो smart watch है वो आपके phone से connect हो जाएगा और यहाँ पर जो battery percentage वगरा है वो आप यहाँ पर देख पाएंगे जो भी option आप से पूछे वो सबी चीजे आप इसमें दे दीजेगा बाकी जो smart watch ह वो आप देख पाएंगे बिल्कुल connect हो चुका है battery percentage वगरा आप यहाँ पर देख पाएंगे सबी चीजे शो हो रही है बाकी option आप देख पाएंगे upgrade अगर आपको करना है तो कोई भी update आएगा तो यहाँ से इसको आप update कर सकते हैं बाकी notification वगरा alarm वगरा shutter का option आपको देख सारे option मिलेंगे जिसमें कि आपको यहाँ पर language का battery saving को option मिलेगा सबी चीजे आपको देखने के लिए मिल जाएगे receipt वगरा भी आप यहाँ से कर सकते हैं बाकी अगर मैं notification पर जाता हूं प्रेस करता हूं तो आपको यहाँ से ओन करना है उसके बाद में ही आपके पास में notification आ आएगा बाकी दर आएगे watch faces अगर आपको change करना है तो watch faces का option यहाँ पर उपर तरफ है इसको प्रेस कीजिए बहुत सारे watch faces आपको यहाँ पर देखेंगे मिल जाएंगे आप अपने coding यहाँ पर चूज कर सकते हैं अगर और आपको चाहिए तो discover all पे discover dial पे कीजिए आपको बहुत सारे यहाँ पर देखेंगे मिल जाएंगे एक चीज मुझे अच्छी नहीं लगी जो भी watch faces यहाँ पर है वो सारे पूराने watch faces है जो कि टी डबल फाइब जो स्माडोज आती है पूराने वाली क्लोन आती है उन में जो जो watch faces मिलते हैं वो यहाँ पर है नए कुछ भी watch faces तो मैं जैसे इस पर प्रेस करूँगा यहाँ पर आप देख पाएंगे percentage स्टार्ट हो जाएगा यहाँ से तो इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है मुझे यह चीज तोड़ा बेकार इसका लगा आप देख पाएंगे कि कितनी देर से मैं इसको connect कर चुका हूँ य देख पाएंगे यहाँ पर आपको सभी चीज यहाँ पर मेंचन हो चुका है तो इस वीडियों बस इतना है